Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, हम कर रहे थे Class-10 का चैप्टर नंबर 8 जल संरक्षण, जो कि geography का इसका फर्स्ट चैप्टर था। उसका हम फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, यानी 42 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। 43 नंबर क्वेश्चन पर अब हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। 43 नंबर क्वेश्चन है, पूर्व चंबल घाटी परियोजना किन राज्यों का संयुक्त तत्वाधान है? यानी किन राज्यों के द्वारा ये जो चंबल घाटी परियोजना है किन राज्यों के द्वारा संचालित की जाती है? तो वो कौन से हैं? राजस्थान और मध्य प्रदेश। राजस्थान और मध्य प्रदेश हैं जिनके द्वारा चंबल घाटी परियोजना स्थापित की गई और उन्नीस सौ तिरपन में ये स्टार्ट हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबल घाटी परियोजना का कार्य कितने चरणों में प्रारंभ किया गया? चंबल घाटी जो परियोजना है उसको कितने चरणों में किया गया है? तो चंबल घाटी को आपको 3 चरणों में किया गया है। चंबल घाटी परियोजना का जो कार्य है वो 3 चरणों में किया गया है। तो चम-, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबल घाटी परियोजना में प्रथम चरण के तहत किए जाने वाले कार्य थे। चंबल घाटी जब परियोजना जो हुई थी उसको आपको पता है 3 चरणों में उसके काम किए गए थे। तो पहले चरण में क्या कार्य किए गए थे? तो पहले चरण में मध्य प्रदेश में मंदसौर जिले में गांधी सागर बांध बनाया गया था और दूसरा नहरी प्रणाली का निर्माण किया गया था। तो देखिए दो चीजें हैं, मध्य प्रदेश में मंदसौर जिले में गांधी सागर बांध बनाया गया। तो इसमें क्वेश्चन ये भी पुटअप होता है कि गांधी सागर बांध कहाँ बनाया गया? तो मध्य प्रदेश में मंदसौर जिले के अंदर। और दूसरा साथ में नहरी प्रणाली का विकास भी किया गया था इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबल घाटी परियोजना में द्वितीय चरण के तहत किए जाने वाले कार्य कौन से थे? चंबल घाटी में दूसरा जो चरण था उसमें क्या कार्य किया गया? तो राजस्थान का जो चित्तौड़गढ़ है उसमें रावत भाटा नामक स्थान पर राणा प्रताप सागर बन, बनाया था। देखिए पहले कहाँ बना था? मंदसौर में बना था जो कि एमपी में है, और इस बार चित्तौड़गढ़ राजस्थान में। द्वितीय चरण में कहाँ बना? राजस्थान चित्तौड़गढ़ में बना रावत भाटा नाम के स्थान पर राणा प्रताप सागर बांध। कौन सा? राणा प्रताप सागर बांध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबल घाटी परियोजना में तृतीय चरण के तहत किए जाने वाले कार्य थे। चंबल घाटी में जो तृतीय चरण था उसमें कौन से कार्य किए गए थे? तो कोटा बूंदी जिले की जो सीमा है, कोटा बूंदी जो जिलों की जो सीमा है, सीमा क्षेत्र है, वहां पर जवाहर सागर पिकअप बांध बनाया गया और विद्युत गृहों का निर्माण किया गया। यहाँ से आपको ये समझना चाहिए, पिकअप मुझे निश्चित पता है कि आप लोगों को निश्चित रूप से आता होगा पिकअप बांध क्या होता है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ। जब ढाल वाले क्षेत्र होते हैं वहां पर तो क्या है, पानी अपने आप ढह के चला जाता है, लेकिन जब मान लीजिए आपकी नहर ऊंची नीची है या आपका जो जल स्रोत है वो नीचा है और आपको पहुंचाना उसको दूसरे ऐसी जगह पे है, ऐसी जमीन पर पहुंचाना है जहां पर वो ऊंचाई पर स्थित हो जल स्रोत से, तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाता है, पानी को ऊपर उठाया जाता है पिकअप बांधों के द्वारा, ठीक है। और जब पिकअप बांधों से ऊपर उठा के फिर उसको वापस छोड़ा जाता है, तो इससे क्या होता है, इससे पानी का ढलान बन जाती है और वो सही जगह पहुंच जाता है।
तो इसलिए पिकअप बाँध बनाए जाते हैं। पिकअप यानी ऊपर उठाना एक तरीके से, और विद्युत गृहों का निर्माण किया गया। तो चंबल घाटी परियोजना के तृतीय चरण में कोटा बूंदी ज़िले की सीमा पर जवाहर सागर पिकअप बाँध बनाया गया और विद्युत गृहों का निर्माण किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी नहर किस स्थान से निकली, निकाली गई है? इंदिरा गांधी नहर किस स्थान से निकाली गई है? तो सतलज और रावी नदी का जो संगम स्थल है वहाँ पे हरिके बैराज नामक जगह जो है वहाँ से इंदिरा गांधी नहर को निकाला गया है। सतलज और रावी नदी का संगम स्थल हरिके बैराज नामक स्थान से। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित नहर कौन सी है? एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित नहर कौन सी है? तो हम जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से कि इंदिरा गांधी जो नहर है वो एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित नहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी नहर की लंबाई कितनी है? इंदिरा गांधी नहर की लंबाई कितनी है? तो इंदिरा गांधी नहर की लंबाई कितनी है? 649 किलोमीटर यानी छह सौ उनचास किलोमीटर। अब जो छह सौ उनचास किलोमीटर है इसके अंदर 169 किलोमीटर तो पंजाब के अंदर ही है, फिर 14 किलोमीटर जो है वो हरियाणा के अंदर से निकलती है और इसके अलावा जितना भी भाग है वो राजस्थान में है। यानी 169 किलोमीटर पंजाब में, 14 किलोमीटर हरियाणा में और शेष राजस्थान में होता है। इंदिरा गांधी नहर की जो लंबाई है कितनी है टोटल? 649 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आप इंदिरा गांधी नहर द्वारा राजस्थान में पेयजल आपूर्ति की जाती है। कहाँ पर की जाती है पेयजल आपूर्ति इंदिरा गांधी नहर से? तो 9 जिले, उनतीस कस्बे और 3461 गांवों में इसके द्वारा पेयजल की आपूर्ति की जाती है। देखिए एक बहुत बड़ा हिस्सा है राजस्थान की जो 9 जिले हैं, उनतीस कस्बे हैं और 3461 गांवों में इसमें पेयजल की आपूर्ति की जाती है इंदिरा गांधी नहर से। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी नहर को कितने चरणों में बनाया गया है? इंदिरा गांधी जो नहर है उसको कितने चरणों में बनाया गया है? तो इंदिरा गांधी नहर दो चरणों में बनाई गई है, राजस्थान फीडर व मुख्य नहर। राजस्थान गांधी जो सॉरी इंदिरा गांधी नहर जो है उसको दो चरणों में बनाया गया है, राजस्थान फीडर और मुख्य नहर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी नहर राजस्थान फीडर आरंभिक स्थल से कहाँ तक है? इंदिरा गांधी नहर के तहत जो राजस्थान फीडर बनाया गया वो कहाँ से लेकर कहाँ तक है? तो देखिए आरंभिक स्थल से है, हरिके बैराज नामक स्थल से, और कहाँ तक है ये? यह है मसीतावली तक। कहाँ से है, कहाँ तक है ये? मसीतावली तक। ये करीबन 204 किलोमीटर लंबाई में है। ठीक है, राजस्थान फीडर कितना लंबाई में है? 204 किलोमीटर लंबाई में। ये आपका हरिके बैराज से लेकर राजस्थान फीडर जो है वो मसीतावली तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी परियोजना की जो मुख्य नहर है वो मसीतावली से कहाँ तक है? मसीतावली से उसको आगे कहाँ तक ले जाया गया? मोहनगढ़ के अंतिम बिंदु तक इसको ले जाया गया। और ये कितनी है? 445 किलोमीटर लंबाई है इसकी। कहाँ तक? मोहनगढ़ के मोहनगढ़ के अंतिम बिंदु तक ले जाया गया और इसकी 445 किलोमीटर लंबाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी नहर का राजस्थान में प्राकृतिक ढाल किस दिशा में है? इंदिरा गांधी नहर का जो राजस्थान में प्राकृतिक ढाल किस दिशा में है? तो इसका प्राकृतिक ढाल है वो पश्चिम दिशा की ओर है। यानी राजस्थान में जब पानी को अगर ढहला दिया जाता है तो ये किस तरफ़ ढलान होती है? ये पश्चिम भाग की तरफ़ ढलान दिखाई देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी नहर से कितनी लिफ्ट नहरें पूर्व की ओर निकाली गई हैं? इंदिरा गांधी नहर से कितनी लिफ्ट नहरें पूर्व की ओर निकाली गई हैं? देखिए आपको पता होना चाहिए, इंदिरा गांधी जो नहर है आपको पता है प्राकृतिक जो ढलान है वो किस ओर है? पश्चिम की ओर है। तो जब पूर्व की ओर हमें पानी ले जाना है, जिस साइड ढलान नहीं है, तो हमें क्या करना होगा? लिफ्ट नहरें बनानी पड़ेंगी या लिफ्ट बाँध बनाने पड़ेंगे। तो जो इंदिरा गांधी नहर से उससे लिफ्ट नहरें बनाई गई पूर्व की ओर, और कितनी लिफ्ट नहरें निकाली गई हैं? सात लिफ्ट नहरें निकाली गई हैं पूर्व की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय सीमा की ओर कितनी नहर शाखाएँ इंदिरा गांधी नहर से निकाली गई हैं? अंतर्राष्ट्रीय सीमा की ओर कितनी नहर शाखाएँ इंदिरा गांधी नहर से निकाली गई हैं? तो आपको पता है इंदिरा गांधी जो नहर है उसके पश्चिम दिशा की तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ हैं, और आपको पता है अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो पश्चिम दिशा की ओर है और पश्चिम दिशा की तरफ ही ढलान है, तो वहां पर ये शाखाएं आसानी से निकल जाती हैं। तो इस वजह से पूर्व की ओर तो सात लिफ्ट नहरों के द्वारा निकाला गया है, लेकिन जो इस साइड में नौ शाखाएं निकाली गई हैं। इसे कितनी शाखाएं निकाली गई हैं? नौ शाखाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंदिरा गांधी नहर द्वारा कितनी भूमि की सिंचाई की जाती है? इंदिरा गांधी जो नहर है उसके द्वारा कितनी भूमि की सिंचाई की जाती है? तो इंदिरा गांधी नहर द्वारा 17.41 करोड़ हेक्टेयर भूमि की सिंचाई की जाती है। 17.41 करोड़ हेक्टेयर भूमि की सिंचाई की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी नहर निर्माण को किस स्थान तक बढ़ा दिया गया है? इंदिरा गांधी जो नहर निर्माण जो है उसको किस स्थान तक बढ़ा दिया गया है? तो इसका जो है बाड़मेर के गडरा रोड तक इसको बढ़ा दिया गया है। बाड़मेर का जो गडरा रोड है वहां तक इसको बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माही बजाज सागर परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? माही बजाज सागर जो परियोजना है वो किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो ये आपके राजस्थान और गुजरात की संयुक्त परियोजना है जो उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रारंभ की गई। माही बजाज सागर परियोजना राजस्थान और गुजरात की है और ये उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रारंभ की गई थी। Next next question, Mahi Bajaj Sagar परियोजना के निर्माण मुख्य उद्देश्य क्या था? माही बजाज सागर परियोजना का जो निर्माण है उसका मुख्य उद्देश्य क्या था? उसका मुख्य उद्देश्य था डूंगरपुर और बांसवाड़ा के जो आदिवासी क्षेत्र हैं उसमें आर्थिक विकास हेतु सिंचाई और विद्युत सुविधाएँ प्रदान करना। माही बजाज सागर का मुख्य उद्देश्य था डूंगरपुर और बांसवाड़ा के जो आदिवासी क्षेत्र हैं उसमें आर्थिक विकास हेतु सिंचाई और विद्युत सुविधाएँ प्रदान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, माही बजाज सागर परियोजना के तहत राजस्थान में कौन सा बाँध बनाया गया? माही बजाज सागर परियोजना के तहत राजस्थान में कौन सा बाँध बनाया गया? तो देखिए, माही बजाज सागर बाँध ही इससे बनाया गया है, इसके नाम से ही दिख रहा है हमें। माही बजाज सागर बाँध बनाया गया और कहाँ पे बनाया गया है? बांसवाड़ा के बोरखेड़ा नामक स्थान पर इसको बनाया गया है। बांसवाड़ा के बोरखेड़ा नामक स्थान पर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माही बजाज सागर परियोजना के तहत गुजरात में कौन सा बाँध बनाया गया है? माही बजाज सागर जो बाँध है वो तो राजस्थान में बनाया गया था, लेकिन माही बजाज सागर परियोजना के तहत गुजरात में कौन सा बाँध बनाया गया है? तो गुजरात में कड़ाना बाँध इसी परियोजना के तहत बनाया गया है। कौन सा बाँध बना है? कड़ाना बाँध। नेक्स्ट क्वेश्चन, माही बजाज सागर परियोजना के तहत कागदी पिकअप बाँध कहाँ निर्मित किया गया है? जो माही बजाज सागर परियोजना है उसके तहत जो कागदी पिकअप बाँध है वो कहाँ निर्मित किया गया है? तो ये आपका माही बजाज सागर बाँध से 500 मीटर नीचे ही बनाया गया है। माही बजाज सागर बाँध से 500 मीटर नीचे इसको बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माही बजाज सागर परियोजना के तहत कितने विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है? माही बजाज सागर परियोजना के तहत कितने विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है? तो यहाँ पर दो विद्युत गृहों का निर्माण इसके तहत किया गया है। माही बजाज सागर में दो विद्युत गृहों का निर्माण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बीसलपुर परियोजना के तहत किस स्थान पर बाँध बनाया गया है? बीसलपुर जो बाँध पर बीसलपुर परियोजना है उसके तहत किस स्थान पर बाँध बनाया गया है? तो देखिए, टोंक जिले का जो टोडा राय सिंह कस्बा है उसके पास बीसलपुर नामक जगह है, वहां पर जो बनास नदी पर ये बाँध बनाया गया है। तो बीसलपुर परियोजना कहाँ पे है? टोंक जिले के टोडा राय सिंह कस्बे के पास बीसलपुर स्थान पर बनास नदी पर इसको बनाया गया है बीसल बाँध को, और ये 574 मीटर लंबा और उनतालीस पॉइंट पाँच मीटर ऊंचा है। बीसलपुर जो बाँध है वो 574 मीटर लंबा और उनतालीस पॉइंट पाँच मीटर ऊंचा है। टोंक जिले के टोडा राय सिंह कस्बे के पास बीसलपुर स्थान पर बनास नदी पर इसको बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसलपुर बाँध परियोजना के तहत कितनी नहरों का निर्माण किया गया है? बीसलपुर जो परियोजना है उसके तहत कितनी नहरों का निर्माण किया गया है? तो देखिए, दो नहरें इससे बनाई गई हैं, बाँध के बाएं और दाएं दोनों तरफ, है ना, एक बाएं से निकाली गई है और एक दाएं से। तो बीसलपुर परियोजना के तहत मात्र दो नहरें बनाई गई हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बीसलपुर परियोजना द्वारा किन स्थानों को पेयजल आपूर्ति की जाती है? बीसलपुर परियोजना द्वारा किन स्थानों को पेयजल आपूर्ति की जाती है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये आपके राजस्थान की राजधानी यानी जयपुर से जुड़ा हुआ है। तो सवाई माधोपुर, जयपुर, अजमेर व केकड़ी, सरवाड़, ब्यावर और रास्ते में आने वाले बहुत सारे जो गांव हैं इन सभी को पेयजल आपूर्ति बीसलपुर परियोजना के तहत की जाती है। सवाई माधोपुर, जयपुर, अजमेर और केकड़ी, सरवाड़, ब्यावर व रास्ते में आने वाले गांवों को इसमें पेयजल आपूर्ति की जाती है बीसलपुर परियोजना के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बीसलपुर परियोजना के तहत सिंचाई किन स्थानों में की जाती है? बीसलपुर परियोजना के तहत सिंचाई किन स्थानों में की जाती है? तो ये आपके टोंक ज़िले के दो सौ छप्पन गाँव हैं जहाँ पर इस परियोजना के तहत सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध कराया जाता है। टोंक ज़िले के दो सौ छप्पन गाँवों में बीसलपुर परियोजना के तहत सिंचाई हेतु पानी दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जाखम बाँध का निर्माण किस उद्देश्य के लिए किया गया है? जाखम बाँध जो है उसका निर्माण किस उद्देश्य के लिए किया गया है? तो ये आपके चित्तौड़गढ़, उदयपुर और प्रतापगढ़ के जो आदिवासी क्षेत्र हैं वहाँ पर विकास और सिंचाई हेतु इसका उपयोग किया गया है। चित्तौड़गढ़, उदयपुर और प्रतापगढ़ के आदिवासी क्षेत्रों में विकास और सिंचाई हेतु जाखम बाँध का निर्माण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जाखम बाँध के तहत बाँध का निर्माण कहाँ किया गया है? जाखम बाँध के तहत बाँध का निर्माण कहाँ किया गया है? तो जाखम बाँध के तहत जो निर्माण किया गया है वो अनूपपुरा में जाखम नदी पर किया गया है। जाखम बाँध कहाँ बना है? जाखम नदी पर है, अनूपपुरा में। और ये कहाँ है? तेरह किलोमीटर दूर नागरिया गाँव में पिकअप नहर प्रणाली का भी निर्माण किया गया है। इसी के तहत जाखम बाँध के साथ में तेरह किलोमीटर दूर इसे नागरिया गाँव है, वहाँ पे पिकअप नहर प्रणाली का भी निर्माण किया गया है जाखम बाँध के साथ। अनूपपुरा में जाखम नदी पर जाखम बाँध बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोम अम्बा कमला परियोजना के तहत बाँध का निर्माण कहाँ किया गया है? सोम अम्बा कमला परियोजना के तहत बाँध का निर्माण कहाँ किया गया है? तो देखिए सोम अम्बा कमला के नाम से ही समझ में आ रहा है सोम क्या है। सोम आपकी नदी है, तो सोम नदी पर सोम अम्बा नाम का जो गाँव है वहां पर इसका निर्माण किया गया है। बांगड़ क्षेत्र में सिंचाई हेतु इसका यूज किया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? बांगड़ क्षेत्र की सिंचाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोम अम्बा कमला परियोजना के तहत किस क्षेत्र को सिंचित किया जाता है? सोम अम्बा कमला परियोजना के तहत किस क्षेत्र को सिंचित किया जाता है? तो डूंगरपुर जिले के आसपुर, डूंगरपुर जिले के आसपुर, उदयपुर की सलूम्बर तहसील के गांवों की सिंचाई हेतु इसका यूज किया जाता है। डूंगरपुर जिले की आसपुर व उदयपुर की सलूम्बर तहसील जो है उनके गांव की सिंचाई हेतु इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिद्धमुख परियोजना का उद्देश्य है। सिद्धमुख परियोजना जो है उसका क्या उद्देश्य है? तो उसका उद्देश्य है रावी व्यास के अतिरिक्त जल का उपयोग, गंगानगर व हनुमानगढ़ की जो नौहर भाद्रा व चूरू जिले की तारानगर व राजगढ़ तहसीलें में है, इनमें तैंतीस हजार हेक्टेयर भूमि को सिंचित करना, यही इस सिद्धमुख परियोजना का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नर्मदा नदी सॉरी नर्मदा परियोजना का उद्देश्य है। नर्मदा जो परियोजना है राजस्थान की उसका उद्देश्य क्या है? तो राजस्थान में सरदार सरोवर बांध के जल से बाड़मेर तथा जालौर को पेयजल आपूर्ति जो होती है उसको नर्मदा परियोजना के तहत रखा गया है। तो सरदार सरदार सरोवर बांध के जल से बाड़मेर तथा जालौर को जो पेयजल आपूर्ति होती है वो नर्मदा बांध परियोजना के तहत की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाई बांध परियोजना में किस स्थान का निर्माण करवाया गया है? जवाई बांध परियोजना में किस स्थान पर बांध का निर्माण करवाया गया है? तो जवाई जो बांध परियोजना है उसमें पश्चिम राजस्थान में लूणी की सहायक नदी है जवाई, ये आपको पता है। तो जो जवाई नदी है उस पर एरिनपुरा जो पाली में है वहां पर जवाई बांध बनवाया गया है। पश्चिम राजस्थान में लूणी की सहायक नदी जवाई नदी पर एरिनपुरा में जो पाली में स्थित है वहां पर जवाई बांध बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जवाई बांध परियोजना के तहत किस क्षेत्र में सिंचाई की जाती है? जवाई बांध परियोजना के तहत किस क्षेत्र में सिंचाई की जाती है? तो जवाई बांध परियोजना के तहत एक सौ छिहत्तर किलोमीटर नहर द्वारा पाली और जालौर में सिंचाई की जाती है। जवाई बांध परियोजना के तहत एक सौ छिहत्तर किलोमीटर नहर द्वारा पाली और जालौर में सिंचाई की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पांचना बांध परियोजना क्या है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एक बार आ भी चुका है तो इसका याद रखिएगा। पांचना बांध क्या है? पांचना बांध आपकी करौली जिले की है, जिसमें गुड और ये सभी क्या हैं? ये सब मिट्टी के बने हुए बांध है। करौली जिले में गुडला गांव के समीप पांच नदियों बरखेड़ा, भद्रावती, माची, भैंसावट व अटा, इनका जो संगम है वहां पर संगम पर मिट्टी द्वारा निर्मित जो बांध है, ये सभी कैसे हैं? मिट्टी द्वारा निर्मित बांध है। टोडा भीम, हिंडौन, गंगापुर के गांव के सिंचाई हेतु इसका उपयोग किया जाता है। पांचना बांध का उपयोग क्यों किया जाता है? इसका जो जल संरक्षण है उसका टोडा भीम, हिंडौन, गंगापुर पुर के जो गांव हैं उनकी सिंचाई हेतु इसका उपयोग किया जाता है। तो बच्चों आपका ये चैप्टर का सेकंड पार्ट था और लास्ट पार्ट और बनेगा इसका, जो थर्ड पार्ट होगा, जिसमें हम जो जल संरक्षण की जो चीज़ें हैं, जो आकृतियाँ बनाई जाती हैं हमारे राजस्थान में मुख्य तौर पे, बावड़ी है, जोहड़ है, टाका है, बेरी, खड़ीन और ये झीलें, तालाब, ये सभी जितने भी जल संरक्षण के लिए बनाए जाते हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।